है यह वेल्कम टो माइच चैनल होम यूटी एंड क्राफ्ट इप्स अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया है यह चैनल पर पहली बार आया है तो जली से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आ रही होगी उसको भी पुश्च कर ले तारी मेरी वीडियो की लोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो फ्रेंट्स आज हम पुरानी बैट शीट का यूस करके बनाने वाले हैं बहुत यूसफुल चीज तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा पसंद आए तो वन लाइक जरूर कर दीजेगा और कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी तो यहां पर मैंने डबल फोल्डेड बैट शीट का यहां पर कपड़ा लिया हुआ ह यह देखिए इस तरीके से और इसको मैं डबल करूंगी डबल मैंने इसका कपड़ा रखा है और इस तरीके से हमें इसको अच्छे से बराबर करना है और फिर उसके बाद हमें इसकी कटिंग करना है तो चौड़ाई और लंबाई मैं पहले आपको बता देती हूं कितनी रहेगी आप लंबाई जितनी भी चाहें रख सकते हैं लेकिन मैं चौड़ाई बता देती हूं किस तरीके से आपको रखने है यहां पर हमने हैंगर का यूज किया है तो हैंगर को किसी भी पुराने हैंगर को आपको लेना है और उसके बाद हमें इसकी साइज देख लेनी है कितनी है जो भी हैंगर आप ले उसकी साइज पहले देख लेनी है कितनी है इस तरीके से इंचे टेप से इसको देख लें यह देखें यहां पर 12 इंच की इसकी लंबाई है तो हम इसकी चोड़ाई भी 12 इंच कपड़े की रखेंगे और यहां से निषानल लगा लेंगे। बठा मैं से अभी कट न ली करेंगे। बस निषानल लगा देंगे य Avenue फिर आप इसको बाद में भी निषानल लगा सकते हैं उख जो रखेंगे तब या तो अगर आप कपड़े की लंबाई काथ नीं है चोड़ाई तो आप काट सकते हैं पहले ही इस तरीके से निशान लगा के लंबाई हम मैं रखोंगे आपे 26 इंच तो दोनों मैंने चोड़ाई लंबाई देख ली है और अभी मैं कपड़े को कटने करूँगी बस बराबर कर दूँगी और फिर इसके बाद हमें इसके बीच में आप चाहे तो राइस बैग या तो फिर आप ट्रांस्पेरेंट प्लास्टिक का यूज कर सकते हैं या तो फिर कि इसे săाइस के मैंने यहां पर फिर रखने हैं सबस्के हैं अनां दिन ऑजर सकते हमें प्लास्टिक क sv लूड़ा है और एक बैसा लिग्वरा में ऊज़ने यूज को मुड़ा है प्लास्टिक ने जाए इसलिए मैंने कपड़े को कुट नहीं किया हैं आ और इस तरह ठीके से इसकीं स्टीचिंग करनी है। पर नखू है कि आम लगा दिखेशन दो पें दाद और भी आ द इस पर हमया PIN नोगा है यह पर आज़िए और आप आप हैंगल लेना है औरन क्वार में सब्साइब dan प Candid तरीके से और फिर उसके बाद हमें इसकी कटिंग करने हैं कि दिखिए मैंने इसको अच्छे से कट कर दिया है और अब हमें इसके साइड साइड में दोनों साइड में हमें पाइपिन लगानी है तो हम इसकी पाइपिन कर लेंगे यहां पर मैं वाइट कलर के इसकी पाइपिन लगाऊंगी तो यहां पर मैंने एक पतली बट्टी ली है और इस तरीके से वाइट कलर की और यहां से हम इसे इस तरीके से स्टिश करके इसको पलट देंगे जिस तरीके से आप पाइपिन लगाते हैं उसी तरीके से आप चौड़ी पाइपिन इसकी कर सकते हैं तो दोनों साट से मैंने इस तरीके से पाईपीन लगा दी है अच्छी चौकर 26 पर यहां पर पट्टी कट की थी इसको मैंनते थिपें को पिड्यादल करती है अच्छी को कहाल प्ला से और साइच क्या फिया है यहां से आप को इसमें फज्मर कमें OUT जिससे कि यहां से इसको कवर कर देना है और यहां से हमें नीचे की और रख कर इसकी स्टिचिंग कर देनी है तो यहां से हम पहले आप इसको स्टिच कर लें और फिर इसके बाद हम इसकी सिलाई कर दें तो यहां पर मैं पिन लगा लूंगी और फिर तो इसके बास simply मैं इसको सिल डूंगी आजिदी कि I think youinizi को अच्छे से शुदिया है I didção my यह लगा दीया पिन-कु और अब आप को सिल देंगे sil देंग निर तरहे कर दों साइड में हैंगर लगाएंगे और दोंस साइड को शेसे deadlines तो यहां पर मैंने दोनों साइड में इसी तरीके से लगा लिया है और यह हमारा और अर्गनाइजर बनकर रडी हो गया है और मैं बताती हूं आपको इसको यूज कैसे करना है सिंप्ली आप इसको वाड्रोब में आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा आप अपने वाड्रोब के स्पेस को बचा सकते हैं और अगर आपके कपड़े इधर अधर फैले रहते हैं तो आप जरूर इसको बनाए और इसमें अच्छे से सेफली अपने टीशेट शेट्स वग सब्सक्राइद के लिए बेर ऑपन ठीश होगा चीश सोय लिएे बित्सक्राइद कर इसमें। तरीके से बहुत ही easy simple सीथे तरीके से आप इसको बना सकते हैं और काफी space अपने wardrobe की बचा सकते हैं और इस तरीके से दो या तीन बना कर आप hang कर देंगे तो आपके काफी wardrobe में space हो जाएंगे जिससे की आप और भी कपड़े अपने set कर सकते हैं तो guys I hope कि आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया होगा तो one like जरूर कर दीजेगा और अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल subscribe कर लें मैं मिलूंगी आपसे next वीडियो में thanks for watching और comment करके मुझे जरूर बताएगा कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी और आपको और किस टाइप के वीडियो देखना चाहते हैं thanks for watching bye bye कर दो दो प्टेवान के सुझावान के जएखित विरगा के जए नहां के जो दोग देन के जए पाला है झाल झाल